नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। आज महाशिवरात्रि का पर्व है, इसलिए मैं अपने सभी साथियों को महाशिवरात्रि की अनेक अनेक शुभकामनाएँ प्रेषित करना चाहता हूँ। और संयोग यह है कि आज ही इंटरनेशनल वीमेंस डे भी है। आज का यह पर्व ये बताता है महाशिवरात्रि का कि शिव और शक्ति का, शंकर जी का विवाह भी आज ही हुआ था। तो शिव और शक्ति का मिलन हुआ था। किसके साथ हुआ था शंकर जी का विवाह? पार्वती जी के साथ, जगन माता जगदम्बा पार्वती के साथ शंकर जी का विवाह हुआ था। तो ये संयोग का विषय भी है कि आज ही महाशिवरात्रि के दिन, जिस दिन शिव और शक्ति का मिलन हुआ था, उसी दिन इंटरनेशनल वीमेंस डे भी है। तो मैं अपने उन माताओं और बहनों तथा उन सारी दुनिया भर की और महिलाओं को अनेक अनेक शुभकामनाएँ प्रेषित करना चाहता हूँ इंटरनेशनल वीमेंस डे की, और उम्मीद करता हूँ कि हमारा समाज इन्हें एक सम्मान की दृष्टि से देखेगा और सम्मान देगा। धन्यवाद। चलिए आइए वीडियो पर आगे बढ़ते हैं। आज का वीडियो हमारा है, एक तमिलनाडु में एक गांव है कुलशेखरपट्टनम, जैसा कि आप लोग मैप में देख भी सकते हो। यह गांव आजकल बहुत चर्चा में है। क्यों चर्चा में थे? दो साल पहले ही आ चुका था, क्योंकि इस जगह पर सर्वे किया जा रहा था क्या यहाँ पर कोई लॉन्च पैड बनाया जा सकता है या लॉन्च पोर्ट बनाया जा सकता है। तो अब ये और चर्चा में आ गया है क्योंकि ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी 2024 को भारत के प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने इस जगह पर एक नया लॉन्च पोर्ट बनाने की आधारशिला रख दी और उम्मीद की जताई गई है कि दो सालों में बनकर के तैयार भी हो जाएगा। यहाँ पर पहली बात तो स्मॉल सैटेलाइट के लिए लॉन्च पैड बनाया जा रहा है, लेकिन इसके अंदर इन्हेंसिंग कैपेसिटी भी होगी, अर्थात इसको बढ़ाया भी जा सकता है, अर्थात इससे हैवी सैटेलाइट्स को भी भेजा जा सकता है। पहले तो ये जानते रहो। दूसरी बात, ये जो यहाँ पर जो लॉन्च पैड बनाया गया है इसकी कैपेसिटी होगी 24 सैटेलाइट्स पर ईयर लॉन्च करने की।
अब सवाल ये पैदा होता है कि इसी गाँव को क्यों चुना गया, कुलशेखरपट्टनम को ही क्यों चुना गया? तो एक तो ये सेफ स्थान पर है, दूसरी बात इक्वेटर के नज़दीक है। दुनिया में जितने भी लॉन्च पैड बनाए जाते हैं वो कंट्री अपने लोकेशन के अकॉर्डिंग अपने सबसे इक्वेटर के सबसे नियरेस्ट प्लेस पर बनाता है, जहाँ से उस कंट्री का कोई पॉइंट इक्वेटर के जितना नज़दीक होता है वहीं पर बनाया जाता है, क्योंकि इक्वेटोरियल रीजन से पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का मान पोलर रीजन से कम होता है और इसके वजह से इक्वेटर से अगर हम किसी आ, मतलब सैटेलाइट को भेजें तो उसमें कम फ्यूल लगता है। ये ध्यान रखने, यह बात ध्यान रखने का का है। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो है ये जो स्थान है ये आपका प्रोपेल्सन प्रोपल्सन रिसर्च कॉम्प्लेक्स से कम दूरी पर है, 88 किलोमीटर की दूरी पर है। इससे जो है सैटेलाइट का जो और एडिशनल मटेरियल वगैरह होता है उसको आराम से यहाँ पहुँचाया जा सकता है, सैटेलाइट को कैरी किया जा सकता है। जबकि श्रीहरिकोटा जो जहाँ पर पहला वाला है, जहाँ से हैवी वो लॉन्च करते हैं अपना हैवी सैटेलाइट, तो श्रीहरिकोटा की जो दूरी है वो प्रोपल्सन रिसर्च सेंटर से 780 किलोमीटर पर है। तो यहाँ मतलब ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा लग जाता है सैटेलाइट के पार्ट्स का या लॉन्चिंग के पार्ट्स का। ऐसे में इस स्थान को सबसे सूटेबल समझा गया और अब इसी स्थान पर एक नया लॉन्च पैड या लॉन्च पोर्ट बनाया जा रहा है दूसरा भारत का। आने वाले दिनों में इससे बहुत सारे एवेन्यू भी खुलेंगे। भारत कॉमर्शियल स्तर पर छोटे सैटेलाइट्स को स्पेस में भेज पाएगा और इससे स्पेस टूरिज्म को भी आने वाले दिनों में बढ़ावा मिलेगा। उम्मीद करता हूँ कि यह परियोजना जल्द से जल्द अपने अंजाम तक पहुंचेगी और यहाँ पर लॉन्च पोर्ट बन जाएगा। आइए एक बार पुनः हम आप सभी लोगों को महाशिवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएँ प्रेषित करता है करता हूँ मैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।